नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़, Janta samachar में आपका स्वागत है। आइए चलते हैं खबर की ओर।
Jabalpur सेंट्रल जेल के अधीक्षक गोपाल ताम्रकार ने दिया इस्तीफा। रिटायरमेंट के 10 महीने पहले महानिदेशक जेल को भेजा त्यागपत्र। 32 साल की सेवा में दो बार मिला राष्ट्रपति पदक। नेताजी सुभाष चंद्र बोस सेंट्रल जेल के अधीक्षक एवं डीआईजी जेल गोपाल प्रसाद ताम्रकार ने इस्तीफा दे दिया। रिटायरमेंट के 10 महीने पहले इस्तीफे के पीछे उन्होंने व्यक्तिगत कारण लिखे हैं। इस्तीफे की सूचना के एवज में एक महीने के वेतन व भत्ते की एक लाख पचास हजार रुपये भी चालान से जमा करा दिए। बत्तीस साल की सेवा में उन्हें दो बार राष्ट्रपति पदक मिला। वह इकलौते ऐसे अधिकारी रहे जिसे जेल विभाग ने प्रशिक्षण के लिए लंदन भेजा। जेलों में सुधार और इनोवेशन के लिए वह जाने जाएंगे। जेल अधीक्षक गोपाल ताम्रकार 30 जून 2020 को रिटायर होने वाले थे, लेकिन राज्य सरकार द्वारा दो वर्ष सेवा बढ़ाए जाने से वह जून 2022 में रिटायर होते। दस महीने पहले ही उन्होंने 1 सितंबर को जेल महानिदेशक को अपना इस्तीफा भेजकर 2 सितंबर गुरुवार को रिटायरमेंट करने आग्रह किया। अचानक इस्तीफे की वजह उन्होंने व्यक्तिगत और पारिवारिक कारण बताए हैं। इस्तीफे में उन्होंने लिखा है कि वह 25 वर्ष की अनिवार्य सेवा अवधि पूर्ण कर चुके हैं, अब पेंशनर की श्रेणी में आ चुके हैं। उन्हें 2 सितंबर को सेवानिवृत्त कर दिया जाए।
हम दिखाते रहे खबर आपको, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज, Janta samachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।